विद्यार्थियों नमस्कार, मैं डॉक्टर दीपेंद्र कुमार शर्मा आपके अपने YouTube platform chemistry by D Sharma से आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ। विद्यार्थियों, इस वीडियो लेक्चर में हम जिस पेपर को डिस्कस करने वाले हैं वह पेपर दिनांक 14 मई 2024 रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय JBLPUR यानी RDVV university JBLPUR के पेपर का सॉल्यूशन है। पेपर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, बीए तृतीय वर्ष का पेपर है जो कि बीए के साथ साथ बीएससी और बीकॉम के स्टूडेंट के लिए भी लाभदायक होगा। विद्यार्थियों, ये जो पेपर है यह FOUNDATION COURSE का फर्स्ट पेपर है जिसका टाइटल है भाषा और संस्कृति यानी लैंग्वेज एवं संस्कृति। और इसी वीडियो के नेक्स्ट सेगमेंट में हम देखेंगे ENGLISH LANGUAGE AND CULTURE के 50 प्रश्नों का सॉल्यूशन। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं यहाँ पर हिंदी के 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन की, उसके बाद बात करेंगे इंग्लिश के 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन की। तो विद्यार्थियों, देर ना करते हुए हम चलते हैं सीधे सॉल्यूशन की ओर। तो विद्यार्थियों, आपको स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। पहला क्वेश्चन जो है वह है सतपुड़ा के घने जंगल कविता के रचनाकार कौन हैं? तो पहले प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी भवानी प्रसाद मिश्र। दूसरा प्रश्न है, जंगल में झाड़ी या वृक्ष कैसे खड़े हैं? तो हवा में झूलते हुए खड़े हैं। तो दूसरे का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, सतपुड़ा के जंगल में कौन रहते हैं? तो गोंड जनजाति के लोग रहते हैं। कौन रहते हैं विद्यार्थियों? गोंड जनजाति के लोग रहते हैं। तो तीसरे का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चार, भवानी प्रसाद मिश्र का उपनाम क्या है या क्या था? तो भवानी भाई। करेक्ट आंसर चौथे का सी। पांचवा, भवानी प्रसाद मिश्र किससे प्रभावित थे? तो वो गांधी से प्रभावित थे, यानी महात्मा गांधी से प्रभावित थे। तो पांचवा करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Next question, question number six, Satpura क्षेत्र में कौन सी नदी बहती है? तो आप अच्छे से जानते हो, नर्मदा नदी बहती है। छठे का डी करेक्ट आंसर। सातवां, वापसी कहानी का प्रमुख पात्र कौन था? तो वापसी कहानी बहुत पात्र थे, पर मुख्य पात्र जो था वो गजाधर बाबू थे। सातवें का एक गजाधर बाबू हो जाएगा। आठवां प्रश्न, वापसी कहानी एक रिटायर्ड रेलवे कर्मचारी की कहानी है। तो आठवें का करेक्ट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। नौवां, वापसी कहानी में नौकर का क्या नाम है? तो वहां पर नौकर का नाम गणेशी है। नौवे का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले पेज पर आ गए हम लोग। क्वेश्चन नंबर टेन, प्रश्न क्रमांक दस, वापसी कहानी का किसके बारे में चरितार्थ करती है? तो विघटित होते हुए संयुक्त परिवार को। दसवें का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, गजाधर बाबू की वापसी से परिवार के लोग खुश नहीं थे, मतलब दुखी थे। तो करेक्ट आंसर ए हो जाएगा।
बारहवां प्रश्न, गजाधर बाबू की बेटी का नाम क्या है? तो बसंती है। बारहवें का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेरहवा, स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में व्याख्यान दिया था? तो करेक्ट आंसर शिकागो में व्याख्यान दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतवासी विश्वास करते हैं तो किस पर विश्वास करते हैं? तो सहिष्णुता पर विश्वास करते हैं। चौदह का डी। पंद्रह प्रश्न, विवेकानंद ने उदाहरण दिया तो विवेकानंद जब शिकागो में व्याख्यान दिया था तो उन्होंने गीता के कुछ उपदेशों का भी उदाहरण दिया था, तो करेक्ट आंसर पंद्रह का बी हो जाएगा। सोलहवां प्रश्न, विवेकानंद जी ने अपने व्याख्यानों में श्रोताओं को क्या कहकर संबोधित किया था? तो मेरे अमेरिकावासी बहनों तथा भाइयों। सोलहवें का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सत्रह, विवेकानंद का जन्म किस तारीख को मनाया जाता है? तो आप अच्छे से जानते हो युवा दिवस के रूप में 12 जनवरी को मनाया जाता है। सत्रह का ए करेक्ट आंसर। अट्ठारहवा, विवेकानंद जी के गुरु कौन थे? तो आप अच्छे से जानते हो रामकृष्ण परमहंस थे। कौन थे? रामकृष्ण परमहंस। उन्नीसवां, आँगन के पंछी के रचनाकार कौन है? तो उन्नीसवें का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन विद्यानिवास मिश्र। प्रश्न क्रमांक बीस, गोरैया पक्षियों में क्या है? तो गोरैया को पक्षियों में ब्राह्मण की संज्ञा दी गई है, तो बीसवें का सी। इक्कीसवां प्रश्न, गोरैया की तुलना किस पौधे से की गई है? तो तुलसी के पौधे से की गई है। इक्कीसवें का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईसवां, ऐसा घर निर्वंश हो जाता है जहां पर गोरैया अपना घोंसला नहीं बनाती है, तो बाईसवें का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Next question number twenty three, screen पर दिखाई दे रहा, चीन में गोरैया को कौन सा बदला लिया गया? तो नादिर शाही, करेक्ट आंसर नादिर शाही। चौबीसवां प्रश्न, महात्मा गांधी की आत्मकथा पुस्तक का नाम क्या था? तो सत्य के साथ मेरे प्रयोग। पच्चीसवां प्रश्न, किस नाटक से प्रभावित प्रभाव से गांधी जी ने बचपन में सत्य पालन करने का निश्चय किया? तो हरिश्चंद्र, करेक्ट आंसर 25 का सी हरिश्चंद्र। छब्बीसवां प्रश्न, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन है? तो गोपाल कृष्ण गोखले को महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कहा जाता है। उसके बाद आ जाते हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 के बाद में क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। प्रश्न क्रमांक 27 आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। महात्मा गांधी का जन्म स्थान आप अच्छे से जानते हो, गुजरात का पोरबंदर। नेक्स्ट, साबरमती आश्रम किस राज्य में है? तो करेक्ट आंसर गुजरात। 29, करो या मरो का संबंध गांधी जी के किस आंदोलन से है? तो उनतीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों डी, भारत छोड़ो आंदोलन से। यह आंदोलन 8 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था। याद रखिएगा, करो या मरो का जो नारा था वो भारत छोड़ो आंदोलन से लिया गया और यह आंदोलन 8 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट, गांधी जी को राष्ट्रपति किसने कहा? तो सुभाष चंद्र बोस ने कहा, और यह बात उन्होंने 6 जुलाई 1944 को एक रंगून से कार्यक्रम रेडियो पे प्रसारित हो रहा था, जिस कार्यक्रम में सुभाष चंद्र बोस का संबोधन था, तो उसमें उन्होंने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की संज्ञा दी थी। तो तीसवें का ए, पहली बार सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की संज्ञा दी थी। इकतीसवां प्रश्न, हिंदू धर्म को एक अन्य धर्म के नाम से भी जाना जाता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर वैदिक धर्म। बत्तीसवां, जैन धर्म के प्रवर्तक कौन है? तो महावीर स्वामी। नेक्स्ट, बाइबल किस धर्म का प्रमुख ग्रंथ है? आप अच्छे से जानते हो, ईसाई धर्म का। महायान और हीनयान किस धर्म के संप्रदाय है? तो ये बौद्ध धर्म के संप्रदाय है। दीन इलाही धर्म किसने प्रारंभ किया? तो अकबर ने प्रारंभ किया। छत्तीसवां प्रश्न, वेदों की संख्या कितनी है? तो आप अच्छे से जानते हो, चार वेद हैं। सैंतीसवां प्रश्न, अहिंसा किस धर्म का प्रमुख सिद्धांत है? तो जैन धर्म का। अड़तीसवां, शब्दों के सार्थक व्यवस्थित रूप को क्या कहते हैं? तो वाक्य कहते हैं। उनचालीसवां, रचना की दृष्टि से वाक्य के भेद भेद होते हैं तो कितने भेद होते हैं? तीन भाग, तीन होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। किसी भी भाषा की मूलभूत इकाई को क्या कहा जाता है? तो वर्ण कहा जाता है। इकतालीसवां प्रश्न, कृपया प्रस्थान करें, यह कैसा वाक्य है? तो इकतालीसवां करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, अनुरोधक वाक्य। मतलब किसी से अनुरोध कर रहे हैं ना कि कृपया आप प्रस्थान करिए, ये कृपया आप जाइए, तो आपने अनुरोध किया है तो अनुरोध वाचक हो जाएगा। बयालीसवां, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यह शुद्ध गाय का दूध है, जबकि वाक्य यहाँ होना चाहिए यह गाय का शुद्ध दूध है। फोर्टी थ्री, कौन सा शब्द शुद्ध है? तो आशा यहाँ पर शुद्ध है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, अनुवाद का शाब्दिक अर्थ। तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर सही हो जाएगा, किसी वचन की अन्य भाषा में पुनरावृत्ति करना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, लक्ष्य भाषा किसे कहते हैं? तो वो भाषा जिसमें अनुवाद होता है। फोर्टी सिक्स, अनुवाद करना एक कला है। फोर्टी सेवन, अनुवाद करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो उसको अनुवादक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, भारतीय संस्कृति की विशेषता है तो क्या है? अनेकता में एकता। फोर्टी नाइन, भारत में लोकतंत्र का मंदिर किसे कहा गया है? तो संसद को कहा गया है। पचासवां प्रश्न, तो जीवन में महानता किससे प्राप्त होती है? तो नैतिक गुणों से प्राप्त होती है। पचासवें का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो विद्यार्थियों, ये थे आपके हिंदी भाषा के पचास प्रश्नों के सॉल्यूशन। इन पचास प्रश्नों में से आपको पास होने के लिए अट्ठारह प्रश्न कम से कम सही होना चाहिए। सत्रह से अट्ठारह प्रश्नों के उत्तर एग्जैक्ट होना चाहिए, तभी आप पास माने जाओगे। अब चलते हैं इस वीडियो के सेकंड सेगमेंट की तरफ, जो कि है बीए THIRD YEAR का paper, अप्रैल 2024 एग्जामिनेशन ईयर है। FOUNDATION COURSE PAPER जो दिया हुआ है वो ENGLISH LANGUAGE AND COMMUNICATION SKILL।
बात करते हैं ENGLISH LANGUAGE और कम्युनिकेशन स्किल के यहाँ पर 50 प्रश्नों के सॉल्यूशन की ओर। तो पहला प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, who wrote the poem the Express. तो पहले प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा B Stephen Spenders, Saunders. Question number 2, how is the train describe as it leaves the station. तो दूसरा करेक्ट आंसर यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा, ग्लाइडिंग लाइक अ क्वीन। तीसरा प्रश्न, what does the train acquires as as it enters to open countries. तो तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी साइलेंट। चौथा, how does the train whistles sound. तो लाउड्स एंड जेज। चौथे का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांचवा प्रश्न, what does the train plunges into. तो पांचवा करेक्ट आंसर यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, मैडनेस, बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। छठा प्रश्न, what is the describe is the colour of phosphorus on the tossing hills. तो करेक्ट आंसर छठे का हो जाएगा यहाँ पर वाइट, बी ऑप्शन हो जाएगा। 7, the word is too much with us poem किसके द्वारा लिखी हुई है? तो विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी हुई है। सातवें का सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठवां, according to the speaker what do we waste by gettings and spendings. तो आठवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर B option money. Nova, how does the speaker describe the sea. तो नोवे का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा, bring her bosoms to the moon. Next question, question number 10, why does the speaker expressed a preference for beginnings of begons. तो दसवें करेक्ट आंसर ए ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, stronger connections to nature, sorry to native. Next question 11 question, प्रश्न क्रमांक 11, what would make the speaker feel less forlorn. तो ग्यारहवें का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा D option, all of the above. 12 question number है यहाँ पर हो जाएगा, what emotion does the words forlorn convey. तो सैडनेस, दुखी जिसे हम बोलते हैं। बारहवें का बी। तेरहवा, who is the my who is the author of my financial career. तो करेक्ट आंसर तेरह का सी हो जाएगा, Stephen Leacock. Next question number 14, प्रश्न क्रमांक 14। प्रश्न क्रमांक 14 जो दिया हुआ है उसमें जो दिया हुआ narrator went to he go into the bank. तो 14 प्रश्न करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक 15, why does the narrator enter the bank. तो 15 करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर B option, to open an account, वो मतलब बैंक में खाता खोलने के लिए जाता है।
Whom does the narrator ask to see at the bank, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा द मैनेजर। सोलह का ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सत्रह, सत्रह का हो जाएगा यहाँ पर C option, keep in cash. अट्ठारह प्रश्न, how does the narrator feels as the leaves the bank, तो अट्ठारहवें प्रश्न का आंसर मुझे ए लगता है, हमने जो पढ़ा है, फिर भी यदि आप देख लीजिएगा इसका करेक्ट आंसर एक बार उसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए जो आपके आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, इनको एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिए चारों ऑप्शन को कि क्या हो सकता है। पर हमने जब इस चैप्टर को देखा, पढ़ा, समझा तो ए ऑप्शन हमें करेक्ट दिखाई दे रहा है। पर विद्यार्थियों हमारे द्वारा कोशिश की गई है कि सौ प्रश्नों के सही और सटीक उत्तर आप तक पहुँचे। पर हो सकता है कि जब हम किसी प्रश्न के आंसर को सर्च करते हैं, ढूंढते हैं, उसका वीडियो बनाते हैं, तो कभी-कभी ये होता है कि ये वीडियो बनाने के दौरान कोई आंसर ए की जगह बी या बी की जगह सी हो सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि हंड्रेड में से लगभग नाइन्टी फाइव से नाइन्टी नाइन प्रश्नों के उत्तर तो एग्जैक्ट है, यानी कि सही है। एक या दो प्रश्नों के आंसर में मिसमैच हो सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यहाँ पर आएगा रनिंग फॉर गवर्नर, किसका, इसके लेखक कौन है? तो मार्क ट्वेन्स। मार्क ट्वेन इसके लेखक है। उन्नीस का डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीसवा प्रश्न है जो दिया हुआ है, बीसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए ऑप्शन होना चाहिए, रॉक सॉलिड फाउंडेशन। यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि according to author politicians promised are comparables to, तो rock solid foundation correct answer होना चाहिए। तो एक बार इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा। इक्कीसवां प्रश्न जो दिया हुआ है, इक्कीसवें का दिया हुआ है डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बाईसवां प्रश्न दिया हुआ है, the author suggest the politician often engage dubious practices to sense secure, तो बाईसवें प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा, ऑनेस्टी एंड ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट। प्रश्न क्रमांक तेईस, तेईस का करेक्ट आंसर है ए ऑप्शन। चौबीसवां प्रश्न जो दिया हुआ है, the purpose of introduction to an essay, तो चौबीसवें का A option, a summarise the main point discuss in the essay. Twenty five, which section of the essay present the main arguments of purpose, तो ट्वेंटी फाइव में करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, बॉडी पैराग्राफ, मतलब बी जो बॉडी होती है उसकी, उसमें हम मेन जो पर्पस होता है उसको डिस्कस करते हैं। छब्बीसवां प्रश्न, what type of essay focused on a describe the person, place और इवेंट्स, मतलब ऐसा कौन सा ऐसे होता है जिसमें प्लेस, पर्सन और इवेंट्स के बारे में हम उल्लेख कर सकते हैं। तो छब्बीस का भी हो जाएगा descriptive essay, B correct answer हो जाएगा।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से 27 की ओर। क्वेश्चन नंबर 27 जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। 27 क्या कह रहा है? What is the purpose of addressing counters of the arguments in essay. तो 27 का करेक्ट आंसर हो जाएगा A, to strength the main. 28, 28 का करेक्ट आंसर हो जाएगा compare and contrast in essay. 29, 29 correct answer हो जाएगा pair. My sister wants now a shoes for her birthday, तो बर्थडे करेक्ट आंसर पेयर हो जाएगा। तीसवा प्रश्न, तीसवा प्रश्न का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा C option mail. I need to mail this letter before I can send it. आगे चलते हैं question number thirty first. The H S E H E C option in my stomach in making me feel sick. 32, my dog tail B option T A I L is wagging happily, मतलब जो मेरा कुत्ता है वो उसकी जो पूंछ है लगातार हिलाता रहता है, तो यहाँ पर टेल आ जाएगा, पूंछ, टेल की बात हो रही। 33, my dad loves to, तो 33 का करेक्ट आंसर हो जाएगा A moo, M double O moo. 34, he walked, A option correct हो जाएगा, the room with a confident. 35, question number 35 है उसका करेक्ट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पर एक बार आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा, वैसे ऑप्शन इसका करेक्ट है। Question number 36, choose the correct word. The student were asked to. 36 का करेक्ट आंसर हो जाएगा C, light, L A I E D. 37, 37 का ए हो जाएगा bring, we should bring attentions. 38, the cat, 38 का ए हो जाएगा lie, L A Y, lazy in the sun. 39, I am looking, C option हो जाएगा forward to the weekend. Question number 40, give someone the benefits of the doubt means, इसका मतलब क्या होता है बेनिफिट्स ऑफ डाउट्स का, इसका, इसका अर्थ होता है यहाँ पर जो सी ऑप्शन दिया हुआ है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा too generous with someone. 41, what is the pull someone leg means, तो 41 का करेक्ट आंसर हो जाएगा मतलब किसी की टांग खींचना, इसका अर्थ क्या होता है, तो बी ऑप्शन, बी ऑप्शन हो जाएगा to make fun of someone.
हम बोलते हैं कि यार ये मेरी टांग खींच रहा है, उसकी टांग खींच रहा है, मतलब उसके साथ मजाक कर रहा है, तो to make fun someone. 42, what does beat around the bush means? Four forty two का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर B option, to avoid the main topic. 43, call it a day means, तो 43 का करेक्ट आंसर हो जाएगा C, to stop working for the day. 44, all the glittering is not gold, मतलब जरूरी नहीं कि सभी वस्तुएं जो चमकने वाली होती है वो सोना हो। तो 44 का बी हो जाएगा, things appear attractive may not always a be valuables, मतलब जरूरी नहीं कि जो हमेशा दिखने वाली अच्छी चीज़ होती है वो अट्रैक्टिव हो और वो वैल्यूएबल हो। 45, action speak louder than words, तो 45 का करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा, one's deeds are more important than their promise. 46, 46 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा यहाँ पर, when introducing yourself that is the first step you should take, मतलब जब भी आप किसी के साथ इंट्रोडक्शन देते हो, किसी से बातचीत करते हो, सबसे पहला सेंटेंस क्या होता है, तो स्टेट योर नेम, अपना आप अपना नाम बताते हो। 47, what should you means mentions when introduction introduction someone, तो 47 का सी हो जाएगा, रिलेवेंट डिटेल्स और कंसर्न्स कनेक्शंस। 48, 48 का ए ऑप्शन हो जाएगा मेंटेनेंस आई कॉन्टैक्ट, मतलब वो कह रहा है कि non verbal communications when meetings someone at at airport, मतलब जब कोई मिलता है और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन करता है, मतलब बिना बातचीत, मतलब कोई शब्द के बिना यदि कोई बातचीत करता है, यदि वो कोई एयरपोर्ट में मिला है तो उसको क्या बोलते हैं, मेंटेनिंग आई कॉन्टैक्ट, मतलब आंखों के द्वारा भी बातचीत हो सकती है, तो उसको बोलते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। 49 यहाँ पर हो जाएगा we should you do after placing your order, मतलब किसी होटल पर अगर आपने ऑर्डर प्लेस किया तो आप क्या करोगे, तो 49 का करेक्ट आंसर हो जाएगा B, thanks to thank the sir server for the assistance, मतलब आप धन्यवाद ही बोलोगे, कंप्लेन तो करोगे नहीं। पचासवां प्रश्न, which of which section of the resume details professional experience, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, वर्क एक्सपीरियंस। तो विद्यार्थियों ये प्रश्न पत्र 14 मई 2024 का है, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय JABLPUR के अंदर पेपर हुआ है। आई होप वीडियो लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक, अपने क्लासमेट तक इसको शेयर अवश्य कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, जिससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है और इसी तरीके से आपके लिए वीडियो लेक्चर बनाकर लेकर आते हैं। तो विद्यार्थियों इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।